हेलो एवरीवन तो यहां पर मैंने रात को दई जमाई थी क्यूंकि मुझे आज स्रीखंड बनाना है कल के लिए कल है सितलासातम इसके लिए तो यह अच्छे से मेरे दई चमके तयार हो गए है तो यहां पर मैंने एक कोटन का कपड़ा ले लिया है रख दूइंगि और यह एक लिटर दूद था इसे में अब इस और शान लोंगय हमें खटी देंच चाहिए तो मैंने जामन थोड़ा सा हिट किया था तो अब इसमें ऐट कर देंगी इतना शा रख लूँगी में खाने के लिए दोपेर को और इसे अच्छे से बांद के ऐसे कपड़े को तो अभी मैंने इस दहें को अच्छे से इस कपड़े में बांद दिया है आप देख सकते हो गाठ लगा दिये और मैं इसी छनी में रख दूँगी और नीचे बावूल रखोंगी और इसे में तीन से चार घंटे के लिए फ्रीज में सेठ होने के लिए रख दूँगी पैनी जाधा्ना जमा हो गए था तो देख निकल लिया था तो अपी आप देख सकते हो यह मठ्ठ हमारा बन के तैयार हो गया और इस बाउल में से निकल कि आ लिए है उस पानी से हम भांडवा, धोकला, कड़ी या पनीर बनाने में रोटी का आटा लगने में कहीं भी हम इसे यूज कर सकते हैं तो यहीं बता रही थी मैं आपको और मैंने आते गंटे पहले गरम पानी में काजू, बदाम और पिस्ता वह भीगो दिये थे और सुकी किसमिस भी मैंने भीगा दी थी तो अभी मैं इसका सारा पानी निकाल कर उसे अच्छे से छिल के काट लूँगी, फिर आपको आगे बताती मूं कि तो अब हैक बदाती तो अब क्ना जाता इतकता चुका कर flavor और संपानी तो अब अगने मैंने कट कर लिए है से और में मैं ने चीनी भी पीषके ले ले ली है पहले थोड़ा हाड लगेगा आपको मिलाने में क्योंकि फ्रिज से हमने मठा निखाला था तो जैसे ही आप फेटते जाओगे यह फ्लफी हो जाएगा आप देख सकते हो अच्छे से यह फ्लफी हो गया है तो अभी मैं एक बार और चिनी मिलाओंगी और सारी मिलाकर मैंने थ अच्छे से मिला लेंगे और जैसे हम मार्केट से सिखन मगाते है बाजार से लाते वेसा ही बन के तयार हो जाएगा नहीं वह फ्लफी हो तो अब हम इसमें जो ड्राइब फ्रूट करके रखे है मैंने वो सारे हम इसमें एट करेंगे तो यहांना पर काजू बदा मोर् किस् में सेट कर दूंगी और उपर से 2-3 ड्रोप्स वेनिला एसेंस के एट करेंगे तो उससे क्या होगा जैसा हम बाजार से स्रिखन लाते हैं वैसा ही परफेक्ट बनके तयार हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने ये घर पर स्रिखन बनाया है तो अभी मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी और फिर से इसे में 3-4 घंटे के लिए इसे में फ्रीज में सेट होने के लिए रख दूंगी और हाँ आप जब भी घर पर स्रिखन बनाये तो एक बात का ध्यान रखना कि आपकी दहीं खटी नहीं होनी चाहिए उससे आपको चीनी ज्यादा दिखाऊंगी कि कैसी हमारे शिखन बन तो अभी तीन से चार घंटे हो गये है और मैंने श्रीखन को फ्रीज से निकाल लिया है और आप देख सकते हो जैसा हम मार्केट से लाते है वेसा ही टेक्चर है और वेसा ही श्रीखन हमारा बन के तयार हो गया है आप देख सकते हो त तो हमारा श्रीखंड बनके तयार हो गया है, मिक्स ड्राइफ प्रूट श्रीखंड है और मैंने पिस्ता से इसे गार्निश किया है, तो आप लोग इसे एक बार चरू ट्राइ करना और खरपे बनाना और मुझे कमेट में बताना कि मेरी ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लग झाल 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 आप लोगों कैसे हो आप लोग आए होप आप लोग अच्छे होंगे आप लोगों का स्वागत है मेरी चैनल पर तो आज सुबह से आप लोगों से कोई बात ही नहीं हो पाई और अभी रात के बज़े है साड़े नो मैं सुबह से ऐसे ही कंटीन्यू काम में लगी हुई थी क्योंकि आज बहुत सारे कपड़े वोस किये और थोड़े-बहुत कपड़े प्रेस के थे वह भी निप्टाए और अभी मेने कल के लिए खाना भी बनाया आप लोगों ने देखा मेने बुड़ वाली पूरी बनाई है और सबजी और स्रिखन भी बनाया है कल के लिए क्योंकि गरम खाना नहीं बनेगा यह जो आज मेने बनाया है वही खाना हम कल खाएंगे ठंडा क्योंकि कल मेरा वरत है सितला सातम का तो इस वरत में गरम खाना नहीं खाया जाता है ठंडा ही खाना खाया जाता है और यह व रोटी भी चल जाएगी रोटी भी बना कर आप रख दोगे तो सुभे ठंडी रोटी और कोई भी सब्जी या दही या रोटी दही पूरी यह सब आप खा सकते हो तो मैंने कल के लिए काले चने की सब्जी बनाई है ड्राइवाली और दही जमा दूंगी कल छाज भी नहीं और उस जलाएंगे नहीं कल के दिन और अभी में रात को दस बजे उसमें को में ठंडा कर दूंगी और उसकी उस तूले के उपर एक प्लेट ढग दूंगी तो यहीं बात करनी थी आप लोगों से और कल पूरा दी ने से ही जाएगा कोई काम नहीं होगा फ्री आराम करो क्य करने के निखे लिए तो अभी में ने तॉजा की थाली भी तयार कर ली है अब देख सकते हो मेरे हाथों में कुम-कुम लगा है तूख कि अभी में किचन में थी तो मैंने हाथ के हाथ ही है सारे काम निप्टा ही लिए सुबह धारा कई स्कूल होती है और उसे तयार करना उसे स्कूल भेजना उसका चाय नासता यह सब तो इसी वज़े से मैंने सुचा चलो थकी हूं तो थोड़ी और थकूंगी उससे क्या फरक प आगे तो मेरी वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना और जितना हो सके उतनी मेरी वीडियो को आगे से आगे सेर करें बस यहीं बात करने थी और अभी तो मुझे पेरों में भी बहुत जादा दर्द है और सिर में भी दर्द है देखती हूं थारा के पापा को में बहुत ही कम आपके साथ में सेर करती हूं पूरा दिन मेरा कैसा जाता है यह मुझे ही पता है पूरा दिन में वीजी रहती हूं मैं आगे आगे आपके साथ जरूर सेर करूंगी तो वीडियो का एंड कर दिया है फिर भी मैं आप लोगों से बात किये जा रहे हूं किये जा था आज का वीडियो कल फिर मिलूंगी नहीं वीडियो के साथ नहीं रेसेपी के साथ बाइबाइब गुड़ नाइट जैमाता जी